नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। जैसे कि ये पर्वों का महीना चल रहा है, ज्येष्ठ महीने में यानी अभी जो कृष्ण पक्ष है, इस पक्ष में सोमवती अमावस्या, वट सावित्री, शनि जयंती, स्नान दान पूर्णिमा एक ही दिन है, जो कि सभी वीडियो आपको दे चुकी हूँ 30 मई को। फिर गंगा दशहरा 9 जून को, भीमसेनी एकादशी 10 जून को। तो गंगा दशहरा का भी वीडियो आपको मिल गया है। उसके बाद भीमसेनी एकादशी। तो Asan Zindagi में ये सभी वीडियो पहले से डले हुए हैं और बहुत ज्ञानवर्धक वीडियो डले हुए हैं। भीमसेनी एकादशी का वीडियो डला हुआ है और सभी एकादशियों का पूजा कैसे होता है, जब उद्यापन करते हो तमाम बहनें पूछती हैं कि उद्यापन क्या पंडित जी को ही बुला के करें या हम अपने से कर सकते हैं। तो मैं अपने से घर में उद्यापन कैसे किया जाता है, कैसे आंवले का पत्ती का तोरण और कलश में आंवला का पत्ती रखा जाता है, कैसे सब किया जाता है, सर्च करके देखें। क्योंकि जब नए वीडियो डाले जाते हैं तो अब वैसे बार बार तो मैं पूजा करके आपको दिखाऊंगी नहीं, तो नए वीडियो सिर्फ जानकारी जो हमारे पास और रहती है कि कब है, कब पारण है, कब पूजा का मुहूर्त है, ये सब बताती हूँ। तो उसी तरीके से इस बार 10 जून 2022 दिन शुक्रवार को भीमसेनी एकादशी है। भीमसेनी एकादशी नाम क्यों पड़ा? क्योंकि जो पांडवों के जो भाई थे, मझले भाई भीम, उनके उदर में, उनके पेट में वृक नामक अग्नि प्रज्वलित रहती थी, इस कारण वो भूखे नहीं रह सकते थे। उनके सभी चारों भाई, माता कुंती, द्रौपदी, ये सभी भूखे, यानी कि एकादशी कृष्ण पक्ष की भी और शुक्ल पक्ष की भी व्रत करके, व्रत का पालन करके पूजन करते थे। एक बार वेद व्यास जी आए। पहले तो युधिष्ठिर जी भगवान श्री कृष्णचंद्र जी से सभी एकादशियों के बारे में पूछे, फिर भीमसेनी एकादशी के बारे में भी पूछ रहे थे। ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष के एकादशी का व्रत का महात्म्य, पूजा का महात्म्य बताओ। तो भगवान श्री कृष्णचंद्र जी बोले, सत्यवती नंदन वेद व्यास जी से आप इसका वर्णन विस्तार से सुनो। तो वेद व्यास जी इस एकादशी का वर्णन विस्तार से सुनाए, महत्व बताए, सभी कुछ बताए। तो सभी युधिष्ठिर, अर्जुन, नकुल, सहदेव, माता कुंती, द्रौपदी जी सभी इस व्रत को करते थे, पूजन करते थे। भीम जी चौबीसों एकादशी का व्रत होता है, नहीं कर पाते थे। और उनके सभी भाई, माता कुंती, द्रौपदी जी सभी बोलते थे कि आप भी किया करो। तो अनुशंसा करवाने के लिए यानी वेद व्यास जी से कहवाए कि आप कहो तो ये करेंगे। तो वेद व्यास जी भी बोले और बहुत ही विनम्र होके भीम जी बोले कि हे मुनि श्रेष्ठ, आपकी बात सत्य है, पर मैं क्या करूं, मेरे उदर में, मेरे पेट में वृक नामक अग्नि प्रज्वलित हो जाती है, जिससे मैं काफ़ी पीड़ा पाता हूँ, भूख बर्दाश्त नहीं कर पाता। तो आप ऐसा कुछ बताओ कि जो एकादशी के दिन, यानी पुराणों की मान्यता है कि जो एकादशी के दिन व्रत नहीं करता उसको नाना प्रकार की पीड़ा भोगनी पड़ती है, स्वर्ग का अधिकारी नहीं होता है। तो भीम जी बोले कि आप ऐसा कुछ विकल्प, कुछ उपाय बताओ जिससे हमें स्वर्ग की भी प्राप्ति हो और हमारे जो उदर की जो अग्नि है ये भी शांत रहे। तो व्यास मुनि जी बताते हैं कि ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी को तुम निराहार और निराजल दिन रात करोगे, तब तुम्हें चौबीसों एकादशी के व्रत का फल मिल जाएगा। तो बहुत खुश हुए भीम जी कि हम एक दिन तो किसी तरह से भी रह लेंगे, लेकिन चौबीसों एकादशी का व्रत नहीं कर पाएंगे। तब इसका नाम पड़ा भीमसेनी एकादशी। तब से उसके पहले निराजली एकादशी, यानी निराजली एकादशी का भी प्रावधान यही है कि जो इस एकादशी को कर लेगा उसी प्रकार से चौबीसों एकादशी का उसको पुण्य फल मिल जाएगा। जैसे जो प्रदोष का व्रत करता है, अगर ना कर पाए तो जो महाशिवरात्रि का एक दिन का निराजली व्रत करता है तो साल भर का प्रदोष का व्रत का फल मिल जाता है। ऐसे तमाम व्रत महीनों के हैं जो एक साल के, जो पंद्रह दिन के व्रत हैं एक साल के, तो वो एक दिन में ही मिल जाते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ भीमसेनी एकादशी का छोटी सी कथा थी, आपको बता दी। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि भीमसेनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी का पूजन करें, कलश रख के रात्रि जागरण करें, दो बत्ती वाला दिया गाय के घृत का प्रज्वलित करें। रात्रि जागरण करने के बाद भागवत महापुराण, विष्णु सहस्त्रनाम, विष्णु जी का कथा, ये सब चीज़ें, भजन, ये सब चीज़ें आप करके रात्रि जागरण कर सकते हैं। जैसे एक दो जन और रहते हैं तो अच्छी तरह से रात बीत जाती है, ढोल मजीरे के साथ बड़ी उत्साह से। कोई भी पूजा मन मार के, मन मुसेट के नहीं, एकदम उत्साह से करना चाहिए, जिससे देव प्रसन्न हो और आपकी मनवांछित फलों को प्राप्त कराएं और आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो। तो आपको मैं बता रही हूँ कि भीमसेनी एकादशी का व्रत अभी जैसे कि पूरे रात और दिन आप व्रत ना कर पाएँ तो सूर्य अस्त से लेकर, यानी जब व्रत हम जब करते हैं तो अगले दिन सूर्य जब उदय होते हैं तब तक की मान्यता रहती है। तो सूर्य जब अस्त हो जाएं उसके बाद पूजा पाठ करके जल ग्रहण कर सकते हैं अगर बहुत प्यास लगे तो, और नहीं तो अगर मौसम ठंडा है तो रात को भी बिना जल के रहा जा सकता है। तो व्रत का यह नियम है कि जब आप सुबह उठें तो संकल्प करें कि आज हम भीमसेनी एकादशी का व्रत निराहार और निराजल रहेंगे। भगवान श्री हरि विष्णु जी जो कि क्षीर सागर में सुख मुद्रा में सोते हुए आप मेरी प्रार्थना सुने, इस व्रत के रहने के लिए हमको आप शक्ति दें जिससे हमारे श्रद्धा पूर्वक व्रत पारण सभी कुछ पूरा हो जाए। जब ऐसा आप संकल्प करते हो तो जो आध्यात्मिक शक्तियां हैं ये आपको शक्ति देती हैं कि आपको भूख, प्यास, निद्रा, क्रोध ये सब नहीं आता है। अब ऐसे ही आपका व्रत बहुत ही सरलता से, आसान तरीके से पूर्ण हो जाता है। जब हम सुबह उठ के सोचते हैं कि हमको सात बजे चाय पीना है, इतने समय पानी पीना है, फिर इतने समय नाश्ता करना है, तो उसी समय आपको चाय पानी नाश्ता का तलब लगता है। जब आप ये कर लें कि हमको दिन भर कुछ नहीं करना है, तो बिल्कुल इतनी श्रद्धा, इतनी भक्ति आ जाती है कि आपको भूख प्यास नहीं सताती है। आपको अनुभव में भी ये चीज़ें होंगी। कोई भी पूजा हो तो सभी चीज़ें एकत्रित कर लें। आंवला का मुरब्बा भी दान करें और जैसे दान बताया जाता है तो अगर उसी तिथि में करें, जैसे एकादशी के दिन ही घड़ा, वैसे तो सोन घड़ा तो राजसी दान होता है, सोन तो इतना महंगा है, थोड़ा सा सोना भी दान करना चाहिए। और मिट्टी का कलश, यानी मिट्टी का सुराही हो, मटका हो, कुछ भी ढक्कन वाला लेकर ठंडा जल मंदिर में विप्र को, ब्राह्मण को दान करना चाहिए। कुछ अनाज जिसमें चावल नहीं होना चाहिए, घृत का दान भी करना चाहिए। सुंदर सुंदर सी मिठाइयाँ, सुंदर सुंदर से स्वादिष्ट मधुर फल, पूड़ियाँ बना के भी पंडित को या तो खिलाएं या तो दान करें। दूसरे दिन जब पारण करते हैं तो जो विप्र हैं, पंडित जी हैं, उनको खिला कर ही पारण किया जाता है, लेकिन ऐसा संभव नहीं है तो आप दान भी कर सकते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ, भीमसेनी एकादशी में आप चौकी पर कलश रखें, भगवान श्री हरि विष्णु जी का विग्रह रखें और गाय के घी का दो बत्ती वाला दीप जलाएं। हो सके तो रात्रि जागरण करें, हो सके तो रात और दिन का निराजली व्रत करें अगर मौसम ठंडा है तो। अगर आपका स्वास्थ्य नहीं ठीक है तो दिन में भी आप, भले ही ये तो पुराणों की कथा है, तो जो स्वस्थ है, शरीर से एकदम से स्वस्थ है, वो पूरे दिन का व्रत करे, रात का भी कर सकता है। मौसम ठंडा है तो अगर रात का व्रत बहुत काफ़ी गर्मी है तो सूर्य अस्त के बाद भगवान को दीप वगैरह जला के आरती करके जल ग्रहण कर सकते हैं। लेकिन जो बीमार हैं और जो पहले एकादशी का व्रत निराजली करते थे, अभी वर्तमान में वो बीमार हो गए हैं, तो हमारा यही कहना है कि एकादशी व्रत का, निराजली व्रत का आप उद्यापन करके फलाहारी व्रत करें। फलाहारी व्रत में क्या होता है, आप फल खा लें, शरबत पी लें, कुछ भी चीज़ें खाते रहें तो आपका व्रत माना जाए। अन्न नहीं खाना चाहिए। जो अन्न भी खाते हैं उनको चावल नहीं खाना चाहिए, ये व्रत का नियम होता है। गाय गरीब और गौरैया, गरीबों को दान करने से बहुत ही फलित होता है। तो गरीबों को भी अन्न दान, वस्त्र दान, ये सब चीज़ें दान करनी चाहिए। ब्राह्मणों को दान करना चाहिए। जैसे कि प्राचीन में ब्राह्मण बहुत गरीब रहते थे, ब्राह्मण कम ही राजा या कम ही जागीर, कम ही जागीरदार रहते थे, जैसे सुदामा जी। इसी तरीके के ब्राह्मणों को दान देना शुभ होता है, फलित होता है। तो ऐसे इतने गरीब थे सुदामा जी कि मतलब कि सिर में पगड़ी, तन पर धोती, ये सब चीज़ें नहीं थी। तो ऐसे ब्राह्मणों को चरण पादुका, यानी कि मान लीजिए ठंड है तो ठंडी लगती है पाँव में, गर्मी है तो पाँव जलता है, तो इसीलिए इनको चरण पादुका हुआ, छतरी हुआ, कुछ सूती ठंडे वस्त्र हुए, ठंडे यानी सफ़ेद जब वस्त्र पहनो, ढीला ढाला धोती कुर्ता, तो ये आराम रहता है शरीर को, तो ये सब ब्राह्मण लोग पहनते थे। इसी प्रकार से गरीबों को भी, जैसे गरीब हैं तो आप उनको अपना पहना हुआ भी वस्त्र, बीमार है तो उनको दवा, खाना, ये सब चीज़ें दो। गाय है, बीमार है, उनका इलाज करा दो। कुत्तों को मैं देखती हूँ, कभी-कभी ऐसा देखती हूँ, अब तो आपको मैं भीमसेनी एकादशी का दे रही हूँ वीडियो, पर जो वेदनाएं होती हैं, जैसे कि अब आप भागवत सुनते हो तो पंडित जी लोग क्या करते हैं कि भागवत के अलावा भी तमाम जो अभी की जो कथाएं होती हैं उनको देखने में आता है, वो भी बताते रहते हैं। वैसे मैं आपको बता रही हूँ कि तमाम लोगों को देख रहे हैं कि ऐसे कुत्ते बेचारे रोड में जाते रहते हैं तो पता नहीं क्यों पत्थर उठाए उनको मार दिए, पे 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 कर रहे हैं, तो ये सब पाप कर्म होते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। अपने मौज मस्ती कई, कई लोग तो बड़े सयाने लोग भी ऐसा करते हैं, कुत्ते को मार देते हैं, वो अपने रास्ता आता जाता है तब भी, तो ये सब पाप कर्म है, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको बता रही हूँ कि भीमसेनी एकादशी में किस प्रकार से पूजा करें, तो आप Asan Zindagi का वीडियो सर्च करके ज़रूर देखें। भीमसेनी एकादशी का भी वीडियो डला है, तुलसी पूजन का, सभी प्रकार के वीडियो डले हुए हैं। तो आप एकादशी का व्रत इसी तरीके से करें। आपके आसपास में अगर गंगा मैया हो, गंगा नदी हो, यमुना हो, कोई भी नदी हो, तो स्नान जरूर करें, इससे भी काफ़ी पुण्य का अर्जन होता है, अर्जित होता है। घड़ा दान करें ब्राह्मण को एकादशी के दिन, अन्नदान करें। अगर एकादशी के दिन नहीं होता है तो द्वादशी के दिन भी सारे चीज़ें दान कर सकते हो। द्वादशी के दिन जब आप पारण करते हो, यानी कि एकादशी तिथि 10 तारीख को सुबह सात बज के पच्चीस मिनट से शुरू होके ग्यारह जून को पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। जब एकादशी तिथि समाप्त हो जाएगी उसी समय आठ बजकर उनतीस मिनट तक विशेष पारण मुहूर्त है। पारण में आप क्या करोगे? पारण में पूर्व या उत्तर मुंह करके आप बैठ जाओगे। बैठने के बाद जो भुना हुआ चना होता है वो सात चना लोगे, सात चना का चौदह ठो दाल बना लोगे, यानी उसको तोड़ के चौदह दाल बन जाएगी। तो जब पारण कब होता है, जैसे आप सुबह जल्दी उठो, स्नान करो, सूर्य भगवान को जल दो, परिक्रमा करो, प्रार्थना करो कि आपके पूजा व्रत में जो भी कुछ भूल, क्योंकि सूर्य भगवान साक्षात देवता हैं, जो भी भूल चूक हुई हो उसको क्षमा करें। जल देने के बाद जो विग्रह भगवान श्री हरि विष्णु जी के चौकी पर स्थापित करे हो, कलश रखे हो, फूल माला चढ़ाए हो, तो विग्रह को यथा स्थान रखो, कलश का जल तुलसी में डाल दो, चौकी वहां से हटा दो। दान वगैरह निकालने के बाद, यानी जैसे पहले भोजन वगैरह कराते थे तो भोजन अगर करा सको तो ठीक है, दान वगैरह निकालने के बाद आप पूर्व या उत्तर मुंह करके बैठ जाओ, चने का सात चने का चौदह दाल बनाओ, उसके बाद अपने ऊपर से वार के और पीछे फेंक दो। फेंकने के बाद आप प्रार्थना करो भगवान श्री हरि विष्णु जी से कि हे प्रभु, हमारे मन कर्म और वचन से जो भी पाप हुए हों वो सभी पाप नष्ट हो जाएं। मन यानी मन से किसी को बद्दुआ देना, कर्म यानी हाथ पांव से किसी को दुख देना, मन कर्म और वचन, मुंह से किसी को अपशब्द बोलना, ये सभी पाप कर्म जो हमसे जो हुए हैं वो नष्ट हो जाएं, ऐसा कहा जाता है। फिर सात चने को खाकर और सात अंजलि पानी यानी अंजलि से पानी पिया जाता है सात बार। तो ये होता है पारण विधि। हम इसको Asan Zindagi में डाले हैं, आप सर्च करके देख सकते हैं, ऐसी पारण विधि होती है। उसके बाद घर में स्वादिष्ट पकवान बनाई जाती है और आप बना के घर वालों के भी साथ खा सकते हैं। और कोई आसपास अगर कोई गरीब ब्राह्मण हो तो उनको बुला के ज़रूर पकवान खिलाएं, जैसे कि पूड़ियाँ हुई, सेवई हुआ और खाजा हुआ, शक्कर पारा हुआ, तमाम मधुर फल हैं जैसे आम हुआ, आम का भी ऋतु फल है, उनका दान करना, पना बना के खिलाना, ये सब चीज़ें दान करें। कभी-कभी हम एक ब्राह्मण को खिलाते हैं तो ऐसा होता है कि हम इस जन्म में तो अच्छे तरीके से खाते पीते हैं, इसे घृत दान करने के लिए बोलती हूँ, तो सभी जो दान करते हैं उनकी भी शरीर पुष्ट होती है, उनके संतानों के शरीर भी पुष्ट रहती है दान की वजह से। इसी प्रकार जैसे हम एक भूखे ब्राह्मण को खिला दिए तो खुद तो हमेशा खाते पीते रहते ही हैं, हमारे जो वंशज आते हैं उनको भी इसी तरीके से बातें शुभ कर्म सिखाएं, वो भी ऐसा करें तो खाने पीने रहने पहनने ओढ़ने की कभी-कभी कमी पड़ ही नहीं सकती अगर ऐसे ही शुभ कर्म करते जाएं। कुछ भी जो बेजुबान जीव हैं जैसे कौआ है, पक्षी है, कोई भी आपके आसपास हैं और कुत्ते हैं, गाय हैं, इनको भी थोड़ा-थोड़ा कुछ खाना देते रहना चाहिए, भले ही रात का बचा है कुछ भी, तो आप इनको भी देते रहें। तो आपको मैं बता रही।